मनिशा गुलाटी खिलाप दी शब्दाबली वर्तन वाले खिलाफ होई FIR दर्ज होरां दी भी नहीं खैर जल्द होवेगी वड़ी कारवाई मनिशा गुलाटी दे खिलाप दी शब्दाबली वर्तन वाले निशान गिल दे खिलाफ FIR नंबर 104 IT Act 137 IPC 509 देता है तब मामला दर्ज कीता गया तानुदास दिये के लगातार निशान गिल नादा व्यक्ती मनिशा गुलाटी दे खिलाप सोशल मीडिया दे पद्दी शब्दाबली वर्तरयासी जिस दे खिलाफ अमरिसर सिवल लाइन थाने दे विच 104 एक सो स्टार्ट IPC 105 दे तहत मामला दर्ज कीता गया तो अंदास ये के लगातार निशान गिल जो लगातार पद्दी शब्दाबली मनिशा गुलाटी दिया पोस्ट ना दे कोई भी ब्यान दे हेठा कमेंट करके पद्दी शब्दाबली मनिशा गुलाटी दे खिलाफ वर्तरयासी ताँ फिर उस तो बाद वड़ी कारवाई जड़ी ओकीती गई है तो हान दास दिये के एक प्रेस कॉन्फरेंस दोना न मनिशा गुलाटी ने भी कहा सी के जड़ी मेरे खिलाफ पद्दीया शब्दाबलीया वर्त देने ओना दी खैर नहीं मैं जल्द ओना ते एक्शन लवांगी तेहुण निशान गिल नादे व्यक्ति दे खिलाफ म्रिशर सिवल थाना लाइन दे थाने दे विच तारा एक्सो चोहंट आईटी एक्ट एक्सो स्टार्ट आईपीसी तारा पंसो नौ दे अधीन गैर जमानती तारामा दे तहत मामला दर्ज कर लिया गया दन्दाज दे के लगातार मनीशा गुलाटी सोचल मीडिया तेवी सरगर्म ने ते जोर तोखा तडियां दे केस समने आरेने या फिर कोई बजूर्ग मापे ओदे मामले समने आरेने जिनना नू बच्चे करतो वार कर देने या फिर जो बच्चियां जिना दे नाल जबर ज जिस तो बाद मनिशा गुलाटी दे वलो एक्शन लेंदे होए इना दे खलाफ कारवाई करवाई गया है FIR नमबर 104, ITX 107, IPC 509 दे तहत मामला दर्ज कीता गया निशान गिल दे खलाफ तो आनदास दिये के और वले समय दे वेच जड़े होर व्यक्तियां दे वलो पदी शब्दाबलिया पदियां टिपणियां कीतियां जांदियां ने उनना दे खलाफ भी कारवाई होवेगी पर फिला निशान गिल नादे व्यक्ति दे खलाफ मामला दर्ज कर ले गया